Doubtnut पर होगा अब आपके सारे Physics Chemistry मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर Whatsapp कीजिए अपने डाउट्स 8 400 400 400 पर।
तो इस क्वेश्चन में हमें एक डबल convex lens दिया है जिस जो कि ग्लास का बना है और ग्लास का refractive index है 1.55 है ना, और दोनों फेसेस की जो रेडियस ऑफ curvature है वो सेम है, let it be capital R, है ना। तो हमें बोला कि find out the radius of curvature required if the focal length is 20 centimetre. तो ये हमारा डबल convex lens हो गया, राइट। तो इसकी हमें आर जो है वो निकालनी रेडियस ऑफ curvature इस साइड की भी, ये आर वन और ये आर टू, आर वन और आर टू दोनों इक्वल है, R one equals to R two which equals to R, और हमें आर फाइंड आउट करनी है। गिवन इज focal length जो हमें दी है वो 20 सेंटीमीटर दी है और जो refractive index म्यू दिया है वो दिया है 1.55, ठीक है। तो लेंस फॉर्मूला से, लेंस फॉर्मूला क्या होता है, one by F is equals to mu minus one into one by R one minus one by R two, ये होता है, राइट। तो यहाँ पे अगर कोई ऑब्जेक्ट है उसके लिए R one R two mu, तो हमारी focal length क्या हो जाएगी, ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, साइन कन्वेंशन हमने डिफाइन कर लिया। तो हमारी ये वन बाई एफ क्या हो जाएगा, one by plus twenty, focal length plus twenty हो गई ना, one by plus twenty is equals to mu minus one, one point five five minus one, तो ये बचेगा point five five into one by R one. R one क्या होगा, आर वन प्लस आर होगा ना, is equals to one by plus R minus R two क्या होगा, आर टू माइनस आर होगा ना, तो अपॉन माइनस आर, तो माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से क्या आ गया हमारा, यहाँ से हमारा आ जाएगा one by twenty is equals to point five five into two by R. तो यहाँ से भाई आर की वैल्यू क्या आ जाती है, यहाँ से हमारा आर आ जाएगा ट्वेंटी टू सेंटीमीटर, ठीक है, ट्वेंटी टू सेंटीमीटर। तो हमारी जो रेडियस ऑफ curvature है वो ट्वेंटी टू सेंटीमीटर आ गई, ठीक।